दोस्तों, आप देख रहे हैं जून 2018 का रुक जाना नहीं का क्वेश्चन पेपर। तो चलिए देखते हैं हिंदी जनरल का कैसा क्वेश्चन पेपर आया था। अगर आपको किसी भी पेपर का सॉल्यूशन चाहिए जो अभी आप एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो उसका पेपर जो है होने के बाद में आप हमें WhatsApp number eight four six nine zero double two five six eight इस नंबर पे सेंड कर सकते हैं। हम उसका सॉल्यूशन वीडियो अपलोड कर देंगे। आप अपना आंसर मैच करके अपना स्कोर को कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। ये है आपका क्वेश्चन पेपर जो है पहला प्रश्न इसमें मीरा डैश रूपी धन पा लिया, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है हीरा ने राम रतन धन पा लिया होगा शायद। इसके बाद में भाग्य से भरोसे, भाग्य के भरोसे रहते हैं खालिस्तान, कौन रहते हैं, करमवीर या आलसी? तो आलसी रहते हैं। बाकी हलचल हल चलाने वाले खालिस्तान का हवन किया करते हैं, किसका, श्रम का या शरीर का? तो यहाँ पे श्रम आ जाएगा। इसी तरह योगी अरविंद का जन्म पंद्रह अगस्त को खालिस्तान में हुआ था, तो मद्रास में हुआ था या कलकत्ता में हुआ था? योगी अरविंद हैं तो कलकत्ता में ही हुआ होगा, नाम से पता चल रहा है। इसके बाद में कमल शब्द का पर्यायवाची खालिस्तान है, तो पंकज है या जलद है? तो पंकज है। ठीक है, इसी तरह से आपको आंसर देने हैं। दूसरा क्वेश्चन है, सही विकल्प बताना है आपको। शंकराचार्य पहाड़ी श्रीनगर का खालिस्तान स्थान है। दूसरा है कवि राम नरेश त्रिपाठी खालिस्तान देश का मुकुट, खालिस्तान देश का मुकुट कहा है, किसको कहा है? कश्मीर को, हिमालय को कहा है। सबरी की कुटिया में कौन आए थे? तो आपको पता ही है, भगवान राम आए थे। अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद कितने होते हैं, तो ये आपको बताना है। इसके बाद में अगला बात करें हम प्रश्न नंबर पाँच की, तो प्रतिदिन शब्द में समास कौन सा है, ये आपको बताना है। तीसरा क्वेश्चन है सत्य सत्य, तो अंबर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है, ये आपको बताना है। दूसरा जो है कजली गीत शीत ऋतु में गाया जाता है। और इसके बाद में आपको बताना है जो है जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं वहाँ द्वंद्व समास होता है, ये आपको बताना है, सत्य असत्य। कवि दिनकर के अनुसार वायुमंडल विषैला होने लगा है, ये भी सत्य है या असत्य आपको बताना है। और इसके बाद में हमारे जीवन का ढंग हमारी संस्कृति है, तो ये आपको हमें बताना है सही या गलत। चौथा क्वेश्चन जो है सही जोड़ियों का है, तो अ कॉलम को ब कॉलम से मैच कर देना है। पांचवें क्वेश्चन में एक वाक्य में उत्तर देना है। हास्य से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तुम वही दीपक बनोगे कविता के कवि का नाम बताइए। निबंध के कितने प्रकार होते हैं ये बताना है। महाकवि माघ को किस बात का अभिमान कहते कहता था, अभिमान था। और उसके बाद में महात्मा संधि विच्छेद कीजिए महात्मा का।
किसान को ब्रह्मा के समान क्यों माना गया है? अथवा में है संस्कृति जीवन के लिए क्यों आवश्यक है? सातवां क्वेश्चन है, भारत के उत्तरी और दक्षिणी छोरों के नाम बताने हैं आपको। अथवा में है बंग भंग आंदोलन का अरविंद पर क्या प्रभाव पड़ा, ये आपको बताना है। इसके बाद में आठवां क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार निबंध की परिभाषा लिखिए। अथवा में है एकांकी के कितने तत्व होते हैं, उसके नाम लिख दीजिए। नौवां क्वेश्चन है, जीवनी और आत्मकथा में दो अंतर बताइए। अथवा में आया हुआ है भारतेंदु युग के निबंधों की कोई दो विशेषताएं लिख दीजिए। दसवां है निम्नलिखित शब्दों का दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए, जिसमें में आपका पृथ्वी है और मित्र है। अथवा में है निम्न शब्दों का विलोम लिखना है, ईमानदार का, फिर दिन का और आस्तिक का, उदारता उदारता का। ईमानदार का अगर विलोम बोले तो ना ईमानदार होता है, डिस डिसऑनेस्ट अगर हिंदी में बोले तो। ईमानदार का आपका होता है धोखेबाज, और दिन का हो जाएगा रात, आस्तिक का नास्तिक, और उदारता का जो है, उदारता मतलब आप उदारता का उल्टा हो जाएगा अहंकार शायद, ठीक है। तो इस तरह से आपको बताना है। इसके बाद में ग्यारहवा जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों के तत्सम रूप लिखने हैं। अथवा में आया हुआ है निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कर संधि का नाम भी बताना है। इसके बाद में बारहवा जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है आपका निम्नलिखित शब्दों के समास विग्रह कर उनका समास का नाम आपको लिखना है। अथवा में है निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द लिखिए, जिसमें है जिसकी तुलना ना की जा सके अतुल्य होता है, और जो सत्य बोलता है सत्यवादी होता है। इसके बाद में आपका निर्देशानुसार वाक्य या फिर सत्यवादी होता है, या हरिश्चंद्र भी बोल सकते हैं। निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तन कीजिए। सोहन कक्षा में प्रथम आया, प्रश्नवाचक बनाना है। मोहन कल भोपाल जाएगा, निषेधवाचक बनाना है। अथवा में जो क्वेश्चन है उसकी बात करें तो यहाँ पूछा गया है पूर्ण विराम का प्रयोग कहाँ होता है, कोई एक उदाहरण भी लिखिए। इसके बाद में चौदहवा है निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिख करके वाक्यों में प्रयोग कीजिए। आंखों का तारा और ईद का चांद। अथवा में मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर बता देना है। पंद्रहवा जो क्वेश्चन है द्वंद्व समास की परिभाषा व कोई एक उदाहरण भी लिखना है। अथवा में है स्वर संधि किसे कहते हैं, स्वर संधि के प्रकारों के नाम लिखिए। इसके बाद में आ जाइए सोलहवें क्वेश्चन पे, पायो नाम चारु चिंतामणि से कवि तुलसीदास का क्या अभिप्राय है। अथवा में है वर्षा के आगमन पर धरती पर क्या क्या परिवर्तन होते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है पोटली विष की भरी है से कवि दिवाकर वर्मा का क्या आशय है। अथवा में है राम लक्ष्मण को कुटिया में आया हुआ देख देखकर सबरी की दशा का वर्णन उस उस समय के अनुसार करना है आपको। अठारहवां जो क्वेश्चन है आदमी की पीर की तुलना कवि ने किस किस से की है। अथवा में है कवि ने भारत देश की कौन कौन सी विशेषताएं बताई है। उन्नीसवां है अशोक ने कौन सी प्रतिज्ञा की थी। अथवा में है लेखक ने डल झील को कश्मीर की शान क्यों बताया है, ये आपको बताना है। और टिहरी शहर में आपा छापी क्यों मची थी, ये आपको बताना है। उसके बाद आपा धापी।
और ऑप्शन में है इसका धन और यौवन को क्षण भंगुर क्यों कह, कहा गया है, ये आपको बताना है। समय न मिलने का बहाना कैसे लोग करते हैं अथवा में तनाव के कारण कौन-कौन से रोग उत्पन्न हो जाते हैं। बाईसवां जो क्वेश्चन है, अरविंद दिव्य संस्कारों के धनी थे, स्पष्ट करना है आपको। अथवा में है सूखी डाली एकांकी का केंद्रीय भाव स्पष्ट कीजिए। और अगर हम तेईसवें की बात करें तो सन्नाटा कविता का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। अथवा में है मीरा ने राम रतन धन को अनमोल क्यों कहा है, ये आपको बताना है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये पूछा जा रहा है आपसे, पद्यांश का सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो दो हैं, इन दोनों को आराम से वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। पच्चीसवां जो क्वेश्चन है यहाँ पर गद्यांश है पहला, और इसको पढ़ना है, और पढ़ने के बाद में यह अपठित है, आपका बाहर से आया हुआ है, तो इसके प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। उपयुक्त गद्यांश का सटीक शीर्षक लिख देना है। दुनिया में आने वाला मानव सबसे पहले किससे परिचित होता है ये बताना है। उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक लिख देना है। माँ की ममता और आंचल से कौन वाकिफ नहीं है। इस पूरी दुनिया को यदि एक मंदिर माने तो निश्चय ही माँ उसमें प्रतिस्थापित ईश्वर की प्रतिमूर्ति हैं, और यही कारण है कि दुनिया में आने वाला मानव जीवन में सबसे पहले माँ शब्द से ही परिचित होता है। सबसे पहले माँ के आंचल को पहनता है। माँ जानती है, निर्माण निर्माण करता है, माँ जननी है, निर्माण करता है, इससे इसके लिए भाग भगवान की प्रतिमूर्ति है, इसीलिए भगवान की प्रतिमूर्ति है। तो उपयुक्त गद्यांश का शीर्षक हो जाएगा माँ या माँ की ममता। और दुनिया में आने वाला माँ सबसे पहले मानव किससे परिचित होता था, तो माँ शब्द से परिचित होता है। और उपयुक्त गद्यांश का सारांश जो है आप छोटे से छोटा माँ की मतलब आपको थोड़ी सी दो चार लाइनें अच्छाइयों में लिख देनी है। छब्बीसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है आपका पढ़ करके इस पद्यांश को, ये अपठित पद्यांश है, पद यानी कि आपका कविता है, इसको पढ़ने के बाद में उपयुक्त जो है आंसर्स आपको देने हैं। सत्ताईसवां है अपने छोटे भाई को प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होते होने पर बधाई आपको पत्र लिखना है एक। उसके बाद में सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल को अंक सूची की द्वितीय प्रति प्राप्त करने के लिए आवेदन पत्र आपको लिखना है। अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन है उसकी बात करें तो यहाँ पर है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पे 250 शब्दों का निबंध लिखना है। तो कंप्यूटर मानव जीवन की आवश्यकता और जल ही जीवन है, पर्यावरण संरक्षण, जीवन में खेलों का महत्व, स्वच्छता अभियान की महत्ता अभी इस बार आ सकता है, ज़्यादातर चांसेस है कोरोना वायरस के बारे में, तो वैश्विक महामारी इस तरह से आ सकता है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा और सभी की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर कोई पेपर ना मिले तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आपके 2016, 17, 18, 19 के सभी डाल दिए गए हैं, सबको देखना ना भूलें। Thank you very much.